जय हिंद स्टूडेंट्स। अब हर एक कैंडिडेट की ये आदत होती है कि वो जिस एग्जाम की तैयारी करता है सबसे पहले वो ये जानना चाहता है कि उस एग्जाम को वो कब तक देने के लिए एलिजिबल है। और सबसे पहले अगर बात की जाए तो एक स्टूडेंट सिर्फ एलिजिबिलिटी के अराउंड इतना ज्यादा डरा हुआ होता है कि वो तैयारी से पहले अपने टोटल नंबर ऑफ Attempts को एक्सप्लोर करना चाहता है। तो आज इस सेशन में मैं आप लोगों को आपके CDS एग्जाम में कितने Attempts अभी आपके पास बाकी हैं वो बताने वाला हूं, और यहां पर आपको यह भी बताने वाला हूं कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं जो आपको पूरी करनी चाहिए। इसके साथ-साथ इस वीडियो में मैं आपको बहुत आसान भाषा में यह समझाऊंगा कि CDS के अटेम्प्ट किस तरीके से कैलकुलेट किए जाते हैं और आप भी कैसे अपने Attempts को एक आसान तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं। क्लियर? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज इस वीडियो को, और इस वीडियो में डिटेल में हम लोग समझेंगे CDS एग्जाम के Attempts के बारे में। सबसे पहले मैं आपको वो CDS एग्जाम के बारे में बताता हूं जो एग्जाम आप दे चुके हैं। ओके, सो आपने cds 1 2024 का एग्जाम दिया और ये cds 1 2024 में काफी स्टूडेंट्स के मन में ये सवाल आता है कि सर अभी तो मेरी उम्र 25 साल नहीं हुई थी, फिर भी मुझे cds 1 2024 देने के लिए अलाउ नहीं किया गया। CDS में एलिजिबिलिटी, age eligibility क्या कहती है? तो IMA के लिए और इंडियन नेवल एकेडमी के लिए एलिजिबिलिटी कंडीशन सेम रखी गई है। age eligibility की बात की जा रही है कि age eligibility सेम रखी गई है। तो cds 1 2024 आप तभी देने के लिए एलिजिबल थे अगर आपका जन्म 2 जनवरी 2001 से और 1 जनवरी 2006 के बीच में हुआ। Same for Indian Naval Academy. Okay, इसके साथ साथ एयरफोर्स एकेडमी के लिए अगर आपका, अ, बर्थ 2 जनवरी 2001 से और 1 जनवरी 2005 के बीच में हुआ था तो आप एयरफोर्स एकेडमी के लिए एग्जाम दे सकते थे। और ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी के लिए अगर आपका बर्थ 2 जनवरी 2000 से 1 जनवरी 2006 के बीच में हुआ था तो आप एग्जाम दे सकते थे। अब मैं आपको आसान भाषा में बताता हूं कि एग्जाम में तो लिखा हुआ होता है कि टिल 25 इयर्स, टिल 24 इयर्स, बट फिर भी आपकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस या जो एज ब्रैकेट आपको एग्जाम में दिया जाता है वो हमेशा कम क्यों शो करता है। तो सबसे पहले यहां पर आप देखिएगा कि ये जो CDS एग्जाम है, इस पूरे एग्जाम का जो प्रोसेस है वो एक साल लंबा प्रोसेस है। ठीक, तो आपका जो cds 1 2024 एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है, इसकी जो ज्वाइनिंग आपको इशू की जाएगी वो ज्वाइनिंग आएगी IMA, एयरफोर्स एकेडमी और इंडियन नेवल एकेडमी के लिए आती है फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी 2025 में, ओके। और ओटीए की अगर हम बात करें तो ओटीए की ज्वाइनिंग आती है आपकी फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल 2025 में। क्लियर? तो आप लोगों का एग्जाम चाहे 2024 में कंडक्ट हुआ हो, बट आपकी ज्वाइनिंग जो है वो 2025 में आएगी। क्लियर? ऐसे ही cds 2 जो आपका एग्जाम है उसमें एयरफोर्स एकेडमी, IMA और इंडियन नेवल एकेडमी की ज्वाइनिंग दी जाएगी फर्स्ट वीक ऑफ जुलाई में 2025 में, और ओटीए की ज्वाइनिंग आएगी अक्टूबर के फर्स्ट वीक में। Okay, so first week of October 2025 में आपको ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी की ज्वाइनिंग इशू की जाती है। Clear? So by and large ये पूरा प्रोसेस होता है। अब सवाल ये उठता है तो सर कैसे तय किया जाता है? अब आपने कई बार देखा होगा कि IMA, एफ, नेवल एकेडमी और एएफए आप ज्वाइन कर सकते हैं टिल 24 इयर्स ऑफ एज। क्लियर? यहां पर इंडियन नेवल एकेडमी और इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए जो एज ब्रैकेट है that is 19 years to 24 years. Okay, and for air force academy it is 20 to 24 years. Clear? 20 साल से 24 साल। अब 20 साल से 24 साल अगर ये रखा गया है तो ये आपके एग्जाम देने की एज नहीं है, ये आपके एकेडमी ज्वाइन करने की एज है। क्लियर? तो मतलब आप लोग अगर IMA या नेवल एकेडमी ज्वाइन करना चाहते हैं और आप cds 1 2024 एग्जाम में एलिजिबल थे तो आप लोगों का एज ब्रैकेट 19 इयर्स से 24 इयर्स के बीच में होगा। तो अगर आप 19 से 24 साल के बीच में हैं तभी आप ज्वाइन कर पाएंगे। ओके, ऐसे ही एयरफोर्स एकेडमी अगर आप 20 साल से 24 साल के बीच में हैं तभी आप ज्वाइन कर पाएंगे। सिमिलरली ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी जो टिल 25 इयर्स बोला जाता है, ये आपके लिए कहता है कि 19 इयर्स टू 25 इयर्स। क्लियर? आप 19 साल से 25 साल की एज में ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी ज्वाइन कर सकते हैं। क्लियर? अब सवाल ये उठता है कि ये जो एज ब्रैकेट है, ये एज ब्रैकेट हमें कब सेटिस्फाई करना है? क्लियर? ये आपका age bracket date of joining में सेटिस्फाई होना चाहिए। क्लियर? तो ये हम सबसे जरूरी चीज है कि आप समझ लीजिए, ये आपकी date of appearing in exam नहीं है, ये आपकी date of joining the respective academy है। ठीक? अब आप लोगों को अगर कैलकुलेट करना है कि आप कब तक कोई भी एंट्री का एग्जाम दे सकते हैं, तो आप 19 साल से 24 साल के बीच में IMA और, अ, नेवल एकेडमी के लिए दे सकते हैं, 20 साल से 24 साल के बीच में एयरफोर्स एकेडमी के लिए और 19 से 25 के बीच में ओटीए के लिए। तो सबसे पहले आप खुद ये कैलकुलेट कर लीजिए कि आप कब तक इस एज ब्रैकेट को सेटिस्फाई करते रहेंगे। हर साल में सीडीएस का एग्जाम दो बार कराया जाता है, एक बार अप्रैल में और एक बार आपके, अ, इन द मंथ ऑफ सितंबर। ठीक है, अब अप्रैल में जो एग्जाम होता है उसकी ज्वाइनिंग IMA, INA और एएफए की आती है जनवरी ऑफ नेक्स्ट ईयर, और जो ओटीए के लिए अप्रैल वाले कोर्स की ज्वाइनिंग आती है अप्रैल ऑफ नेक्स्ट ईयर में। क्लियर? सिमिलरली जो सितंबर, अ, में आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है उसकी ज्वाइनिंग आती है IMA, INA और एएफए के लिए, अ, जुलाई नेक्स्ट ईयर में, और जो ओटीए है ओटीए की आती है अक्टूबर नेक्स्ट ईयर में। क्लियर? ये चीज क्लियर है? तो आप खुद अपने आप अंदाजा लगा सकते हैं। हर साल साल में दो बार एग्जाम होता है, हर बार एग्जाम की जो एक साल बाद है कोर्स वो शुरू होता है। क्लियर? ध्यान रखिए, हर ट्रेनिंग एकेडमी वेदर IMA, एएफए और नेवल एकेडमी, इन तीनों एकेडमीज में नए जो ऑफिसर्स का इंडक्शन होता है, नए जो कैडेट्स का कोर्स स्टार्ट होता है, वो कोर्स हमेशा जनवरी में शुरू होता है और ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी में कोर्स स्टार्ट होता है अप्रैल में। क्लियर? अब जो आपका नेक्स्ट cds 2 2024 का एग्जाम है उसमें आपकी ये cds 2 2024, इसमें आपको जो ज्वाइनिंग इशू की जाएगी, इसकी ज्वाइनिंग आपकी IMA, एएफए और इंडियन नेवल एकेडमी की ज्वाइनिंग आएगी जुलाई 2025 में, और ओटीए की ज्वाइनिंग आएगी अक्टूबर 2025 में। ठीक, क्या, अ, आपके लिए एज ब्रैकेट दिया गया for Indian military academy and naval academy second July 2001 to first July 2006। Okay, air force academy के लिए आपकी second July 2001 to first July 2005, and for OTA born not earlier than second July 2000 to first July 2006। Clear? So CDS 2 2024 की ये है। क्लियर? मतलब आप लोगों का जुलाई फर्स्ट वीक में IMA के लिए और नेवल एकेडमी के लिए आपकी एज 19 टू 24 इयर्स के बीच में होगी। एयरफोर्स एकेडमी के लिए 20 टू 24 इयर्स के बीच में होगी। क्लियर? ओटीए का ये कोर्स कमेंस होगा अक्टूबर में और आपकी एज होगी 19 टू 25 इयर्स के बीच में। ठीक, क्लियर? समझ गए आप बेसिक एक कैलकुलेशन क्या है। अब आपकी कैलकुलेशन को और इजी बनाते हुए मैं आपको एक चार्ट दिखा देता हूं जिसमें मैंने आपके लिए कैलकुलेशंस कर दी है। सो, आपकी अगर एज सेकेंड जनवरी 2000 से फर्स्ट जुलाई 2000 के बीच में आती है, ठीक है, तो सेकेंड जनवरी 2000 से फर्स्ट जुलाई 2000 के बीच में अगर आपकी एज आती है, ओके, तो ये सेकेंड जनवरी क्या था आपका सीडीएस 1, ओके, तो आपके लिए कोई भी अटेम्प्ट अभी श-, अब शेष नहीं है। क्लियर? आपका लास्ट अटेम्प्ट था सीडीएस 1 2024, ठीक, ओके। आपकी एज अगर सेकेंड जुलाई 2000 से फर्स्ट जनवरी 2001 के बीच में आती है तो आपके पास सिर्फ एक अटेम्प्ट बचा है, वो भी ओटीए का, और वो है सीडीएस 2 2024। क्लियर? आपका बर्थ अगर सेकेंड जनवरी 2001 से फर्स्ट जुलाई 2001 के बीच में आता है तब भी आपके पास सिर्फ दो अटेम्प्ट बचे हैं ओटीए के, ओके। तो आपका सीडीएस 2 2024 और सीडीएस 1 2025, ठीक, समझ रहे हैं आप कि कैसे यहां पर अगर दो अटेम्प्ट है तो सक्सेसिव अटेम्प्ट्स आपके। नेक्स्ट, अगर आपका बर्थ, अगर, अ, आपका बर्थ सेकेंड जुलाई 2001 से फर्स्ट जनवरी 2002 के बीच में आता है तब आपके पास तीन अटेम्प्ट है। यहां पर आपके दो, आपके ये जो तीन अटेम्प्ट है इनमें ध्यान रखिए दो अटेम्प्ट आपके ओटीए के हैं और IMA, नेवल एकेडमी और एयरफोर्स एकेडमी के आपके एक अटेम्प्ट है। क्लियर? तो आप यहां पर सीडीएस 2 2024 और 2025 के दोनों सीडीएस दे सकते हैं। क्लियर? ओके, तो सीडीएस 2 2024 प्लस 2025 के दोनों Attempts. ओके, अगला आपका अगर बर्थ सेकेंड जनवरी 2002 से फर्स्ट जुलाई 2002 के बीच में आता है तो आपके पास ओटीए के टू Attempts हैं और बाकी जो आपकी एकेडमी है उसमें बाकियों के भी दो दो अटेम्प्ट। सो आप यहां पर सीडीएस 2 2024 के साथ साथ दो अटेम्प्ट 2025 के, ओके, और इसके साथ एक अटेम्प्ट 2026 का भी दे सकते हैं। क्लियर? सिमिलरली सेकेंड जुलाई 2002 से फर्स्ट जनवरी 2003 यहां पर आपके पास पांच अटेम्प्ट हैं। क्लियर? तो ओटीए के दो अटेम्प्ट और बाकी एकेडमीज के तीन attempt. Okay, next second जनवरी 2003 से फर्स्ट जुलाई 2003 के बीच में अगर आप आते हैं तो सिक्स Attempts हैं आपके पास, दो ओटीए के और चार बाकी। अच्छा, अब ये ध्यान रखिए कि ये जो ओटीए वाले कैंडिडेट्स हैं ये इन जनरल भी Attempts दे सकते हैं। तो ओटीए वाले जो सभी कैंडिडेट्स हैं अगर वो ओटीए को प्रायोरिटाइज करना चाहते हैं, ठीक, तो वो बाकी, अ, जगह भी एग्जाम दे सकते हैं। क्लियर? तो ओटीए के पास हमेशा दो Attempts, अगर आपकी ओटीए प्रायोरिटी है तो आपके पास हमेशा दो अटेम्प्ट एक्स्ट्रा रहेंगे। Okay, clear?
नेक्स्ट सेकेंड जुलाई 2003 से फर्स्ट जनवरी 2004 के बीच में अगर आप आते हैं तो आपके पास सिर्फ दो ओटीए के और बाकी Attempts जो है आपके पास वो बाकी सभी अकेडमीज के बचेंगे। क्लियर? तो यहां पर आप ध्यान रखिए कि ओटीए के साथ आपके पास ये एक्स्ट्रा अटेम्प्ट है। ओके, क्योंकि ओटीए में एज ऑफ ज्वाइनिंग टिल 25 है तो आपको दो अटेम्प्ट एक्स्ट्रा मिलते हैं ओटीए के लिए और बाकी IMA, एएफए और नेवल अकेडमी के Attempts पहले खत्म हो जाते हैं। ठीक, सेकेंड जुलाई 2003 से similarly you have got seven attempts. Second January 2004 से फर्स्ट जुलाई 2004 तक eight attempts and second July 2004 to first January 2005 you have got nine attempts. Clear? तो ये एक मैंने आपको बेसिक कैलकुलेशन करके दिखा दी है। ओके, अब खास बात, काफी स्टूडेंट्स मुझसे कहते हैं कि सर हम ओटीए का एग्जाम दें या IMA को प्रायोरिटाइज करें, क्योंकि बहुत स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने क्लास टेंथ के बाद मैथ्स नहीं पढ़ा तो उन्हें मैथ्स से बहुत ज्यादा डर लगता है। ऐसे सभी स्टूडेंट से मेरा एक सजेशन है, अगर आप IMA के लिए एलिजिबल हैं तो IMA को प्रायोरिटाइज करें, क्योंकि अगर आप IMA प्रायोरिटाइज नहीं करते हैं तो आपके पास जो एक मौका था परमानेंट कमीशन लेने का वो पहले ही खत्म हो जाता है। IMA पेपर ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा टफ है। अगर हम IMA और ओटीए को कंसिडर करें तो ओटीए में आपका इंग्लिश और जीके तो सेम है जो एएफए, INA और IMA वाला है, और मैथ्स की भी अगर बात करें तो मैथ्स क्लास टेंथ लेवल का आता है। क्लियर? तो दसवीं का मैथ्स अगर आपने कई सालों से नहीं पढ़ा है फिर भी तीन से चार महीने अच्छे से रिवाइज करें, और अगर आपके पास और कम टाइम है तो आप एटलीस्ट लास्ट दस साल के पेपर्स उठा लो, उन्हें थरोली प्रैक्टिस करो, आपका सारा सिलेबस रिवाइज हो जाएगा। और मैथ्स बहुत ज्यादा टफ नहीं है, आप आराम से उसे क्रैक कर सकते हैं। क्लियर? तो अगर आपके पास परमानेंट कमीशन के ऑप्शंस हैं तो प्लीज उन्हें इग्नोर मत कीजिए, ओके, और उन्हें भी अवेल कीजिए। अगर आप परमानेंट कमीशन के ऑप्शंस जैसे IMA, एएफए और नेवल अकेडमी का एग्जाम देते हैं, अनफॉर्चुनेटली आप मैथ्स की कट ऑफ क्लियर नहीं कर पाते हैं, पर इंग्लिश और जीके की कट ऑफ क्लियर कर लेते हैं। तो अगर आप ओटीए की कट ऑफ मैच कर जाते हैं तो आपको ओटीए के लिए कॉल कर लिया जाएगा। तो सीडीएस एग्जाम में हमेशा परमानेंट कमीशन को प्रायोरिटाइज कीजिए। अच्छा, अब ऐसा नहीं है कि बाकी जो स्टूडेंट शॉर्ट सर्विस कमीशन जिन्हें मिल रहा है उनके पास अपॉर्चुनिटीज कम है। जो स्टूडेंट शॉर्ट सर्विस कमीशनड एंट्रीज को देते हैं या उसमें कमीशन होते हैं, सो उन्हें after ten years of service उन्हें मौका मिलता है अपनी चॉइसेस को अवेल करने का। मतलब depending upon vacancies, depending upon the branch in which you are serving, okay, and depending upon the requirement of the service, okay, आपको भी परमानेंट कमीशन दिया जा सकता है, पर वो परमानेंट कमीशन सिर्फ 10 साल की सर्विस पूरे होने के बाद दिया जाता है और तभी उसे कंसिडर किया जाता है, वरना आपको 4 साल का एक्सटेंशन दिया जाता है and then you superannuate. Clear?
सो आई होप आप सभी के लिए ये कैलकुलेशन काफी आसान रही होंगी। तो अगर आप इस एज ब्रैकेट में हैं, clear, then it is your last attempt CDS and that too for OTA. Okay, इसके साथ साथ अगर आप सेकेंड जुलाई 2001 से फर्स्ट जनवरी 2002 के बीच में आ रहे हैं तो ध्यान रखिए परमानेंट कमीशन एंट्री का ये आखिरी अटेम्प्ट है आपके पास। क्लियर? मौका हाथ से मत जाने दीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए, मेहनत कीजिए। क्लियर? आप लोगों की प्रिपरेशन को और मजबूत करने के लिए इस यूट्यूब चैनल पर हम सभी जो Embibe Achieve Defence की टीम है वो आपके लिए सीडीएस के लिए काफी रिवीजन और प्रैक्टिस, अ, क्लासेस लेकर आ रहे हैं। Do participate in all those sessions and do revise your syllabus in the best possible manner. Clear? तो अपने सिलेबस को ना फिनिशिंग टच देने के लिए हमारे साथ जुड़िए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए और अपना सपना पूरा करने में हमारा भी साथ थोड़ा सा लीजिए और अच्छे से उसे अचीव कीजिए। Clear? So thank you all for watching this video. अगर अभी भी आप लोगों के कोई डाउट है, please feel free to comment below your doubts. इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स डालिए और अगर ये वीडियो आपकी थोड़ी सी भी हेल्प करती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Okay, so I will see you all in the next session. Next video भी लेकर आऊंगा जिसमें आपको बाकी एग्जाम्स के भी एलिजिबिलिटी और Attempts के बारे में बताऊंगा। Clear? So will see you all in the next session. जय हिंद।
Keep imbibing. We believe in you.